हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे चैनल engineering Guruji में। आज के इस वीडियो में हम लोग Oil seal के बारे में जानेंगे, Oil seal का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, Oil seal डैमेज ज़्यादातर क्यों होता है और Oil seal का इंस्टॉलेशन कैसे करें, साथ ही इसके नंबर डिटेल्स के बारे में जानेंगे दोस्तों। तो वीडियो बहुत नॉलेजेबल होने वाला है। अगर चैनल में नए हैं और इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। दोस्तों चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो में बने रहिएगा अंत तक, वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, फुल वॉच कीजिएगा, जिससे आप लोगों को बहुत कुछ सीखने मिलेगा। ये मैंने सेंट्रीफ्यूगल pump का ड्राइंग बनाया, ये सारा पार्ट्स का नाम लिखा हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख लीजिए, ये आगे चल के आप लोगों को काम आएगा। साथ ही इसका वीडियो भी मेरे चैनल में अवेलेबल है, हर एक पार्ट्स का क्या-क्या काम है, कौन से पार्ट्स का क्या काम है वो आप लोगों को पता चल जाएगा उस वीडियो से। तो आप लोग तुरंत जाकर ऑल अबाउट pump के प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, जिसपे आप लोगों को सेंट्रीफ्यूगल pump से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे दोस्तों। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि सेंट्रीफ्यूगल pump में Oil seal install कहाँ रहता है। सेंट्रीफ्यूगल pump में दोस्तों Oil seal जो है एंड कवर में रहता है। ये जो जगह देख रहे हैं ना, यहाँ पे देखिए Oil seal लिखा हुआ है, यहाँ पे एक Oil seal रहेगा और यहाँ पे एक Oil seal रहेगा, और यहाँ जो है दो बेयरिंग लगे हुए रहते हैं। इसको ड्राइव साइड का Oil seal बोला जाता है, इसको नॉन ड्राइव साइड का Oil seal बोला जाता है दोस्तों। ड्राइव और नॉन ड्राइव किस तरीके से पहचाना जाता है, जिधर कपलिंग लगा हो, सेंट्रीफ्यूगल pump को ऑपरेट करने के लिए शाफ्ट में जहां कपलिंग install होगा उस साइड को ड्राइव साइड बोला जाता है दोस्तों, और जिधर इंपेलर रहता है उसको नॉन ड्राइव साइड बोला जाता है। इसको याद रखना है। बेयरिंग में भी सेम होता है, ये ड्राइव साइड का बेयरिंग है, ये नॉन ड्राइव साइड का बेयरिंग है दोस्तों। अब यहाँ पे दो Oil seal install रहते हैं। ये Oil seal का काम क्या है, इसके नाम से ही पता चल रहा है इसका काम के बारे में। ये क्या करता है, ऑयल को सील करता है दोस्तों। यहाँ जो है बियरिंग हाउसिंग के अंदर पे लुब्रिकेशन के लिए, बियरिंग लुब्रिकेशन के लिए ऑयल फिलअप रहता है, उस ऑयल के लीकेज को रोकने का काम Oil seal करता है। बहुत बार ऑयल नहीं रहता है, लुब्रिकेशन के लिए ग्रीस रहता है, बट उस pump में भी आप लोगों को Oil seal का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा दोस्तों। तो Oil seal का जो काम है सिंपल सा आप लोगों को याद रखना है, जो भी बेयरिंग को लुब्रिकेट करने के लिए लुब्रिकेशन ऑयल डाला गया है उस लुब्रिकेशन ऑयल के लीकेज को रोकने का काम Oil seal करता है दोस्तों। दो Oil seal लगे हुए रहते हैं, एक ड्राइव साइड में, दूसरा नॉन ड्राइव साइड में। अब समझते हैं कि Oil seal ज़्यादातर डैमेज क्यों होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों। Oil seal डैमेज होने के कुछ इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है दोस्तों, पहला है अगर pump बहुत ज़्यादा हीट होता है। हीट कैसे होगा, अगर लुब्रिकेशन ऑयल नहीं है, यहाँ पे लुब्रिकेशन ऑयल हाउसिंग के अंदर नहीं है और pump रनिंग हो रहा है, तो भी क्या होगा, pump हीट होगा और हीट का वजह से इसका जो मटेरियल है, आईडी का जो मटेरियल है दोस्तों, वो हार्ड होकर क्रैक हो जाएगा और Oil seal फेलियर हो जाएगा, यहाँ से लीकेज हो सकता है जब आप दोबारा इस पर ऑयल फिलअप करोगे।
ठीक है, तो अगर लुब्रिकेशन ऑयल सही नहीं है, पंप का हाउसिंग जो है वो हीट हो रहा है, तो भी आपका ऑयल सील जो है पंप का वो डैमेज हो जाएगा दोस्तों। दूसरा रीज़न है बियरिंग डैमेज। अगर कोई सा भी बियरिंग डैमेज हो जाता है, ड्राइव साइड का हो या नॉन ड्राइव साइड का हो, अगर बियरिंग डैमेज हो जाता है तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा रेडियल प्ले या एक्सल प्ले हो सकता है, जिसका वजह से शाफ्ट जर्क करेगा और जर्किंग के कारण इसका जो आईडी है वो डैमेज हो जाएगा दोस्तों। तो ये जो है दो रीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, बियरिंग अगर डैमेज हो रहा है, डैमेज बियरिंग है और पंप रनिंग कर रहा है तो ऑयल सील डैमेज हो जाएगा। दूसरा, अगर लुब्रिकेशन ऑयल यहाँ पे नहीं है तो बहुत ज़्यादा हाउसिंग हीट होगा और हीट के वजह से ये ऑयल सील जो है क्रैक हो जाएगा दोस्तों। जब दोबारा आप इस पर ऑयल फिलअप करोगे उस समय यहाँ से ऑयल का लीकेज होना स्टार्ट हो जाएगा। और तीसरा जो इंपॉर्टेंट रीजन है दोस्तों, ऑयल सील का इंस्टॉलेशन सही तरीके से नहीं आना। ऑयल सील का इंस्टॉलेशन आपको सही तरीके से आना चाहिए। अगर ऑयल सील को इंस्टॉल करते समय आपने डैमेज कर दिया, इसके आईडी को डैमेज कर दिया, इसके ऊपर के सरफेस को डैमेज कर दिया, तो भी ऑयल सील का लीकेज रेगुलर होते रहेगा दोस्तों। और ऑयल सील का लीकेज अगर हुआ तो बियरिंग भी डैमेज हो जाएगा और बहुत सारा प्रॉब्लम सेंट्रीफ्यूगल पंप में स्टार्ट हो जाएगा। तो ये कुछ रीजन थे ऑयल सील डैमेज होने के, इसको आप लोगों को ध्यान देना है, इंस्टॉलेशन सही तरीके से करना है, लुब्रिकेशन ऑयल को रेगुलर चेक करते रहना है, अगर लेवल कम है तो टॉपअप करते रहना है लुब्रिकेशन ऑयल का। बियरिंग अगर डैमेज है तो बियरिंग को रिप्लेस करना है, अगर ये आपने नहीं किया तो ऑयल सील बहुत जल्दी डैमेज हो जाएगा दोस्तों। अब समझते हैं इसके नंबर के बारे में। यहाँ पे कुछ नंबर लिखे हुए रहते हैं ऑयल सील के ऊपर, जैसे कि इस पे लिखा हुआ है 38, 62 और 8। ये जो है ना दोस्तों, ये ऑयल सील का नंबर है। जब भी आपसे इंडस्ट्रियल एरिया में जाने के बाद पूछे कोई कि ऑयल सील का नंबर बताओ, तो ये वाला नंबर आपको बताना है, 38, 62, 8। इस तरीके से दूसरे ऑयल सील में कुछ और नंबर लिखा हुआ रहेगा, तो जब भी आपसे नंबर पूछा जाए तो ये वाला नंबर आपको बताना है दोस्तों। अब इस पर समझने वाली बात है कि 38 क्या है, 62 क्या है और 8 का मतलब क्या है, ये आपको पता होना चाहिए दोस्तों। तो जो 38 है दोस्तों, ये 38 क्या बता रहा है, ऑयल सील के आईडी को बता रहा है। ऑयल सील का आईडी कितना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक का जो है आईडी कितना है वो बता रहा है। ये कितना है, 38 आईडी है इसका। 62 क्या बता रहा है, 62 जो है दोस्तों ये ऑयल सील का आउटर है, यहाँ से लेकर और यहाँ तक का जो लेंथ है उसको बता रहा है, इसका ओडी को बता रहा है। 38 इसका आईडी है और 62 है इसका ओडी, ऑयल सील का ओडी। और 8 जो है दोस्तों ये इसका थिकनेस है, 8 एम एम इसका थिकनेस है, ठीक है। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए कि ऑयल सील का जो नंबर है उसका मीनिंग क्या है। 38 का मतलब ये आईडी को शो कर रहा है, 62 का मतलब ये ओडी को शो कर रहा और 8 का मतलब इसके थिकनेस को शो कर रहा है दोस्तों। अब एक चीज़ और समझते हैं, क्या ये नंबर चेंज होगा तो फिर भी आप ऑयल सील को इंस्टॉल कर सकते हैं? कर सकते हैं दोस्तों, एक डिजिट, जैसे कि ये वाला लास्ट वाला, ये दोनों अगर आपने चेंज किया, जैसे कि इस पंप से सोचिए ये वाला हम लोग ऑयल सील खोले हैं, ये वाले पंप से एग्जांपल के लिए मैं बता रहा हूँ, अब हमारे पास ये वाला ऑयल सील नहीं है, बट 3862/7 है, तो क्या इसको इंस्टॉल कर सकते हैं? एकदम कर सकते हैं दो, दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं होगा। ये वाला जो लास्ट नंबर देख रहे हैं, ये अगर वन डिजिट कम हो जाए, वन डिजिट ज़्यादा हो जाए तो आप उस ऑयल सील को पंप में इंस्टॉल कर सकते हैं। बट सोचिए इस पंप से हम लोगों ने अभी ये वाला ऑयल सील डिसमेंटल किया है जिसका नंबर है 38, 62 और 8। अभी हम लोग के पास जो नया ऑयल सील मिला हम लोग को वो है 38, 62/7, तब हम लोग इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये जो लास्ट डिजिट है इसका थिकनेस अगर थोड़ा सा ज़्यादा होगा और थोड़ा सा कम होगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों, बट इसका जो आईडी है और ओडी है वो सेम होना चाहिए। अगर ओडी डिफरेंट हो गया तो क्या होगा, वो लूज हो जाएगा या टाइट हो जाएगा। आईडी अगर डिफरेंट हो गया तो वो शाफ्ट में ग्रिपिंग सही से नहीं करेगा, लूज हो सकता है, टाइट बहुत ज़्यादा हो सकता है। तो ये दोनों आप नहीं चेंज कर सकते हैं। जो नंबर का पंप से डिसमेंटल होगा वही नंबर का इंस्टॉल करना है। लास्ट डिजिट जो है इसका थिकनेस जो बता रहा है वो अगर थोड़ा सा कम रहे एक एम एम और ज़्यादा रहे एक एम एम तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, उस ऑयल सील का आप लोग इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया में जाने के बाद बहुत सारा प्रॉब्लम आता है जिसको खुद से सॉल्व करना पड़ता है दोस्तों। अब ऑयल सील में एक चीज़ आपको ध्यान देना है इंस्टॉल करते समय, ये एक स्प्रिंग लगा हुआ रहता है ग्रिपिंग के लिए, ये शाफ्ट को ग्रिप करता है दोस्तों। तो इसको आप लोगों को चेक करना है कि ये सही तरीके से फिट होना चाहिए, ये खुला हुआ या डैमेज नहीं होना चाहिए, इसको आप लोगों को ध्यान देना है दोस्तों। साथ ही यहाँ आपको आईडी को चेक करना है, आईडी को इस तरीके से प्रेस करके चेक करना है कि कहीं पे क्रैक वगैरह तो दिख नहीं रहा, इसका हार्डनेस सही होना चाहिए, बहुत ज़्यादा लूज नहीं होना चाहिए या क्रैक का आपको मार्किंग नहीं दिखना चाहिए। अगर क्रैक दिखता हो तो बहुत ज़्यादा स्टोर पे होल्ड होने के वजह से भी ये डैमेज हो जाता है दोस्तों। बहुत दिनों से सोचिए स्टॉक लाकर रखा गया है तो स्टॉक बहुत दिनों से रहने के कारण भी वो डैमेज हो जाता है इक्विपमेंट, ठीक है। तो आपको इंस्टॉल करने से पहले इस सारा चीज़ को आप लोगों को चेक करना है दोस्तों, इसके स्प्रिंग को चेक करना है, नंबर को मिला लेना है। आप, आपको मैंने नंबर के बारे में भी बता दिया कि किस नंबर का क्या मतलब है। 38 का मतलब जो है आईडी है, 62 का मतलब ओडी है और 8 का मतलब जो है इसका थिकनेस है दोस्तों। इसको इंस्टॉल करना सिंपल सा प्रोसेस है। इसका बेरिंग का यहाँ पे एंड कवर आता है जो कि आप लोगों को वीडियो में दिख रहा होगा दोस्तों। उस एंड कवर से इस ऑयल सील को पहले खोल लेना है और खोलने के बाद इसको सिंपल सा यहाँ आउटर में इसका हल्का सा लुब्रिकेशन लगा लीजिए, लुब्रिकेशन ऑयल या लुब्रिकेशन ग्रीस इस पर आप लोग लगा लीजिए और आराम से कवर पे रख के हल्का सा प्रेस करके और हल्का हल्का हैमरिंग कर लेना है मैलेट से। जो प्लास्टिक वाला हैमर आता है दोस्तों उससे हैमरिंग करना है, डैमेज नहीं करना है। ये जो है ना दोस्तों ये मेटल के ऊपर रबर कोटिंग किया गया है, तो अगर आपने इसको इसके कोटिंग को डैमेज कर दिया तो ये लीकेज होना स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों। इसका इंस्टॉलेशन का भी वीडियो मेरे चैनल में अवेलेबल है, जाकर आप लोग फुल वॉच कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आपको कुछ भी अच्छा सीखने मिला, नॉलेज मिला तो अभी तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आप लोगों को रेगुलर नोटिफिकेशन मिलते रहेगा दोस्तों। चैनल का मेंबरशिप अभी तक अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत जाकर चैनल का मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।